Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम स्टडी करने जा रहे हैं Monetary Policy का आपका सेकेंड टॉपिक, वो है आपका instruments of the Monetary Policy। कि Monetary Policy क्या-क्या चीज़ें यूज़ करती है ताकि वो credit को कंट्रोल में रख सके। तो आगे इस वीडियो में पूरे तरीके से डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या इनकी पॉलिसीज़ होती हैं Monetary की। और अगर आपको इन वीडियोस की पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर हर एक वीडियो की आपको पीडीएफ फाइल अवेलेबल हो जाएगी एंड बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। Facebook पेज पे भी आप मुझे कंटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट हो तो मैं बहुत जल्दी आपको रिप्लाई कर दूंगी उस चीज़ का, तो वहाँ पर भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो लाइक कर दीजिएगा उस पेज को। आगे हम डिस्कस कर लेते हैं Monetary Policy के instruments को। तो पहले बात यह है कि instruments होते क्या हैं Monetary Policy के। तो Monetary Policy के जो instruments होते हैं credit को कंट्रोल करने के लिए, मतलब क्या-क्या चीज़ें अपनाई जाएं ताकि हम जो credit को है कि कमर्शियल बैंक्स में या लोगों के हाथ में जो सप्लाई हो रहा है पैसे का, मनी का, उसको हम लोग कंट्रोल में रख सकें। तो इसी वजह से हम इसको कैटेगराइज करते हैं दो भागों में। पहला होता है आपका quantitative मेजर्स और दूसरा होता है qualitative मेजर्स। अब बच्चे क्या है, quantitative और qualitative मेजर्स में जो मेन डिफरेंस देखने को मिलता है वो आपका ये है कि quantitative instruments अप्लाई किए जाते हैं as a non discriminatory credit policy of the central bank. अब इसका क्या मतलब होता है कि बिल्कुल भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाती, सभी को एक जैसा ही ट्रीट किया जाता है, मतलब सारे सेक्टर्स जो भी इकोनॉमी में होंगे उसमें क्या है यूनिफॉर्मली उनको ट्रीट किया जाएगा जब भी Monetary Policy का, पॉलिसी को आपने परस्यू करना है। लेकिन qualitative में क्या होता है, qualitative अप्लाई की जाती है as a discriminatory credit policy of the government, जिसमें क्या होता है अलग-अलग सेक्शंस को अलग-अलग तरीके से, डिफरेंट तरीके से ट्रीट किया जाता है उनकी इकोनॉमिक सिचुएशन को देखते हुए कंट्री की। मतलब अब हम सेक्टर्स में बांट देंगे कि किस में आपको credit को एक्सपैंड करना है, किस सेक्टर में नहीं करना है, तो उस तरीके से qualitative, qualitative है आपका डिस्क्रिमिनेटरी credit policy, जिसमें हर सेक्टर को अलग-अलग ही रखा जाता है। अब देखो ड्यूरिंग इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन के टाइम में क्या होता है, for example particularly when, uh, inflation is driven by supply constraint of the food grains. अब हमें ये पता लगे कि जो इन्फ्लेशन आई है वो किस वजह से आई है, क्योंकि लोगों ने यहाँ पे कुछ ना कुछ फूड ग्रेन्स को, मतलब उसकी सप्लाई को रोक रखा है। जैसे हम लोग कहते हैं ना, लोग होर्डिंग करके रख लेते हैं, मार्केट में उनकी सप्लाई आ नहीं पाती, तो जिस वजह से क्या हो जाता है कि आपकी डिमांड सप्लाई से ज़्यादा हो जाती है और प्राइजेस को बढ़ाना ही पड़ता है, तो इन्फ्लेशन आ जाती है इकोनॉमी में, जो कि हमारे लेस डेवलप कंट्रीज में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो सेंट्रल बैंक क्या चाहेगी, the central bank may not lower the availability of credit for the farming sector in the economy. अब सेंट्रल बैंक जो फार्मिंग सेक्टर को credit दे रही है ना, उसको कम नहीं करेगी, लेकिन किसको कम कर देगी, इंडस्ट्रियल हो गया, ट्रेडिंग सेक्टर्स हो गया, मतलब इनके फ्लो को रोक दिया जाएगा, बाकी जो फार्मिंग सेक्टर है उसके फ्लो को वैसा का वैसा रखा जाएगा। तो यहाँ पे हमने एग्जाम्पल किसके लिए, qualitative मेजर्स की, कि किस तरीके से हम लोग क्या है एक सेक्टर को दूसरे सेक्टर से बिल्कुल अलग अलग रख सकते हैं, उनको कंट्रोल में किया जा सकता है। इसी वजह से जो qualitative आपका credit कंट्रोल होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, Selective credit कंट्रोल, क्योंकि यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया कि किसका credit कंट्रोल रोकना है और किसका नहीं रोकना है, तो इसी वजह से इसको Selective credit कंट्रोल भी कहते हैं। नेक्स्ट है आपके पास Quantitative Policy इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से होते हैं। तो जो मेन आपके instruments होते हैं credit कंट्रोल के quantitative मेजर्स में, वो होता है Bank rate. ठीक है, Bank rate हम पढ़ते हैं कि होता क्या है। अच्छा, Bank rate सबसे इंपॉर्टेंट आपका इंस्ट्रूमेंट होता है credit कंट्रोल करने का। और Bank rate का मतलब क्या होता है, जैसे हम कहते हैं कि ऐसा इंटरेस्ट रेट जो क्या है एक सेंट्रल बैंक पैसा देता है, लेंड्स करता है किसको, डोमेस्टिक बैंक्स को, ठीक है, या बहुत थोड़े समय के लिए जो Loans दिए जाते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, जो Bank rate इन्फ्लेशन के टाइम में सपोज करो, इन्फ्लेशन के टाइम में जब सप्लाई credit की आपको कम करनी है तो Bank rate क्या है, बढ़ा दिए जाते हैं। ये बढ़ा क्यों दिए जाते हैं, जिससे क्या होता है, अब देखो कमर्शियल बैंक्स ने लोन लेना है ना सेंट्रल बैंक से, तो Bank rate बढ़ गया, तो कमर्शियल जो बैंक्स है वो बहुत कम बोरो करेंगे किससे, सेंट्रल बैंक से, जिस वजह से उनका कैश रिजर्व क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। फिर आगे वो credit कंट्रोल भी क्या है, उसकी कैपेसिटी क्या है, वो भी कम हो जाएगी। दैट मीन्स Bank rate के बढ़ने से क्या हुआ, credit कंट्रोल कम हो गया, सॉरी है ना, credit क्रिएशन है जो वो कम हो गई है। तो इसी तरीके से हम लोग देख लेते हैं इसको। Bank rate होता क्या है, एक मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट जिस पे central bank is of a country is willing to discount the first grade securities of the other banks और lends on the approved securities. ये क्या होता है कि ऐसा मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट जिसमें सेंट्रल बैंक क्या करता है कि जब भी वो कमर्शियल बैंक्स को कुछ ना कुछ लैंडिंग्स करता है, कोई चीज़ हो, ठीक है ना, वो Bank rate है कि लैंडिंग्स की जाती है, वो किसी ना किसी अप्रूव्ड सिक्योरिटी को लेके की जाती है, डिस्काउंटेड रेट पे की जाती है, मतलब कुछ ना कुछ सेंट्रल बैंक अपने पास में वो हिस्सा रखती है। तो जब क्या होता है, Bank rate बढ़ा दिया जाता है, इससे क्या होता है दैट Bank rate बढ़ने का मतलब क्या हो, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका बढ़ गया ना, और fall in bank rate lowers the rate of interest. अब Bank rate कम हुआ है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आपका कम हो गया। जब Bank rate को बढ़ाया जाता है तो credit में क्या आ जाती है, कॉन्ट्रैक्शन आ जाती है, और fall in the aggregate demand, और एग्रीगेट डिमांड भी कम हो जाती है, और बैक then फिर इसका मतलब आपके प्राइसेस के फॉल डाउन हो जाता है। अब ये देखो इन्फ्लेशन की सिचुएशन है, इन्फ्लेशन की सिचुएशन में एक क्या चाहते हैं हम लोग कि डिमांड को कर्टेल करके रखा जाए। समझ आ गई कि डिमांड कम से कम करे ना लोग, भी पहले ही इन्फ्लेशन है इकोनॉमी में, भी आपके पास चीज़ों की सप्लाई उतनी नहीं है, तो डिमांड को कर्टेल करके रखा जाए। अब क्या होता है, जब Bank rate बढ़ा दिया जाता है तो दैट मीन्स कमर्शियल बैंक्स हैं जो वो बहुत कम बोरो कर पाते होते हैं सेंट्रल बैंक से, क्योंकि Bank rate बढ़ा। अब जैसे आप लोग देखो लोन लेना है अपने बैंक से तो इंटरेस्ट रेट ज़्यादा चल रहा है, तो नहीं लोगे, इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे, पैसा आपके हाथों में नहीं आएगा, तो दैट मीन्स आपके आप डिमांड भी क्या कर दोगे, कम कर दोगे, जिससे धीरे धीरे प्राइसेस आपके कम होने शुरू हो जाएंगे। बस वही चीज़ यहाँ पे है। और कॉन्ट्रेरी में अगर डिफ्लेशन की प्रोसेस है तो वहाँ पे Bank rate क्या कर दिए जाएंगे, कम कर दिए जाएंगे, जिससे कमर्शियल बैंक क्या है, credit क्रिएशन ज़्यादा कर पाएंगे, ज़्यादा बोरो कर लेंगे वो सेंट्रल बैंक से, ठीक है ना, कैश रिजर्व उनका बढ़ जाएगा और कैपेसिटी टू क्रिएट credit उनकी बढ़ जाएगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से credit को कंट्रोल में रखा जाता है। सेकंड है आपके पास Open Market Operations. अब देखो ये एक मार्केट की फॉर्म है जिसमें क्या कर, किया जाता है, सेल की जाता है या परचेज किया जाता है। किसको, गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज हो गया, कुछ प्रॉमिसरी नोट है, ट्रेजरी बिल्स हो गए, इन सभी को सेंट्रल बैंक क्या करती है, credit को कंट्रोल करने के लिए या मनी की सप्लाई को रेगुलेट करने के लिए अपने इन सिक्योरिटीज को खरीद लेती है या बेच देती है। अब इसमें अब खरीदना बेचने से credit कंट्रोल देखो कैसे होगा। जब सेंट्रल बैंक क्या चाहती है कि अब लोगों के हाथ में जो पैसा है ना, अवेलेबिलिटी है, वो कम हो जाए, कम हो जाए तो वो क्या करेगी, देखो अपनी जो सिक्योरिटीज है, बॉन्ड्स है, उनको बेचना शुरू कर देगी। अच्छा एक चीज़ यहाँ पे याद रखो, सेल कर देना सिक्योरिटीज को, ठीक है। तो बैंक जब क्या करते हैं, सेल करते हैं सिक्योरिटीज को, तो वो किसी और के पास में जाती है, वो बंदा उसको खरीद लेता है। जो बंदा उसको खरीदता है वो बैंक को क्या देता है, पैसे देता है। तो बैंक के पास इससे पैसे आ गए, लेकिन उन पर्सन्स के पास पैसा नहीं रहा। तो इसका मतलब ये है कि अब वो, अब क्या है, हमने उसके हाथों से पैसा बैंक में जमा करवाना शुरू कर दिया, क्योंकि बैंक ने अपनी जो बॉन्ड्स है, सिक्योरिटीज को बेचा है। तो इसका मतलब ये है कि हमने उनके हाथों से पैसा छीन लिया, मतलब उन जो पैसा है वो बैंक में चला गया, ताकि लोगों के हाथ में पैसा कम से कम रहे। इसी वजह से तो बैंक क्या करते हैं, सेल करते हैं। लेकिन अगर बैंक चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा हो तो वो क्या कर देगा, बाय, सॉरी, अब एक पर, एक तरफ वो क्या कर रहा है, बेच रहा है जिसका उसका पैसा आ रहा है, दूसरी तरफ वो परचेज कर लेगा, ठीक है ना, जिससे लोगों के हाथ में पैसा फिर से चला जाएगा। तो जिससे अब देखो उन्होंने गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज बॉन्ड्स को क्या है, सेल कर दिया, तो ये हेल्प करेगा कमर्शियल बैंक्स को। और इस स्टेप से क्या होगा, जो मनी सप्लाई है इकोनॉमी में वो कम हो जाएगी, जिससे कम credit ऑफर किए जा तक जा सकते हैं एक इंडिविजुअल्स को। तो बैंक अपनी तरफ से देखो क्या कर सकता है, when the central bank of a country buys or sells securities in the open market, then it is called the open market operations. If the credit is to be contracted.
क्या कहा कि बैंक credit को कॉन्ट्रैक्ट करना चाहते हैं तो सेंट्रल बैंक क्या करता है, अपनी सिक्योरिटीज को बेचना शुरू कर देता है। ठीक है, बेचेगा, मैंने आपको बता ही दिया, तो उससे क्या होगा, बेचेगा, पैसा इधर आ जाएगा सेंट्रल बैंक के पास में, कमर्शियल बैंक credit को कम कर देंगे। On the contrary if the central bank wants to expand the credit, credit को बढ़ाना चाहेगा तो वो अपनी सिक्योरिटीज को क्या करेगा, बाय कर लेगा ओपन मार्केट में से। अब देखो इन्फ्लेशन के टाइम में क्या होगा, इन्फ्लेशन के टाइम में सेंट्रल बैंक क्या करेगा, सिक्योरिटीज को सेल करेगा। समझ आ गई? सेल करने का मतलब क्या हुआ, भाई सेंट्रल बैंक के पास पैसा गया है तो हाथों में पैसा कम रहेगा, डिमांड कम करेंगे तो इन्फ्लेशन आपकी सही हो जाएगी। And as a result of it credit is contracted, जिस वजह से credit को कॉन्ट्रैक्ट कर सकेंगे। क्लियर है? डिमांड आपकी कम हो जाएगी, प्राइसेस दोबारा से कम होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन अगर डिप्रेशन का टाइम पीरियड है तो सेंट्रल बैंक क्या करेगा, बाय करेगा सिक्योरिटीज को, पैसा उनके पास जाएगा तो credit क्या हो जाएगा, एक्सपैंड हो जाएगा, एग्रीगेट डिमांड भी बढ़ जाएगी और प्राइस भी बढ़ जाएगा। ठीक है ना, सिंपल सी टेक्निक है भी कैसे credit को कंट्रोल किया जा रहा है। थर्ड है आपका change in minimum reserve fund. ठीक है, अब क्या किया जाता है कि minimum reserve फंड्स में भी चेंजेस लेके आए जाते हैं। अब कमर्शियल बैंक को क्या होता है कि कुछ ना कुछ डिपॉजिट्स, हमने जैसे credit क्रिएशन में किया था ना, प्रोसेस ऑफ credit क्रिएशन में कमर्शियल बैंक कुछ ना कुछ अपने पास कैश रिजर्व की फॉर्म में रखती ही रखती है। अब क्या हुआ, if the central bank wants to contract credit, अगर सेंट्रल बैंक चाहता है कि credit कंट्रैक्ट हो तो वो अपना कैश रिजर्व रेशियो क्या होगा, बढ़ा देगी। समझ आ गया? अब कैश रिजर्व रेशियो बढ़ गया, that means आप लोग लोन की फॉर्म में आगे पैसा कम दे पाओगे, credit क्रिएशन उतना कम होगा। So as a result banks have to keep a larger percent of their deposit in the term of cash with the central bank. अब आरबीआई ने, जैसे इंडिया में, उन्होंने अपना जो minimum reserve fund है उसको बढ़ा दिया, मतलब कैश रिजर्व रेशियो को बढ़ा दिया। That means commercial bank को अब सेंट्रल बैंक के पास में क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा परसेंटेज ऑफ अमाउंट रखना पड़ेगा, जिसकी वजह से उनके पास तो कैश रिजर्व कम हो गया ना। ठीक है, कमर्शियल बैंक के पास तो कम हो गया क्योंकि उसको क्या है, सेंट्रल बैंक में ज़्यादा पैसा रखना पड़ रहा है। लोअर कैश रिजर्व, अब कैश रिजर्व क्या है, कम है, that will reduce the credit creation capacity of the commercial bank. इनसे अब वो credit को जो क्रिएट करने की प्रोसेस है वो कम हो जाएगी। दूसरे तरीके से देखा जाए, जब उन्होंने credit को एक्सपैंड करना है, इसी कैश रिजर्व रेशियो को क्या है, सेंट्रल बैंक कम कर देगा, मतलब उनके पास में अब कम पैसा रखना पड़ेगा और credit क्रिएशन क्या हो जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएगी। क्लियर हो गया ये भी पॉइंट। फोर्थ है change in the liquidity ratio.
अब Liquidity Ratio में कैसे चेंजेस आते हैं? हर बैंक को क्या है, कुछ ना कुछ जो अपना प्रोपोर्शन है टोटल एसेट्स का, उसको लिक्विड फॉर्म में रखना पड़ता है। लिक्विड फॉर्म क्या होती है? सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी होती है कैश में, क्योंकि कैश एक्सेप्टेबल है, कोई इसको मना नहीं करेगा, सब लेने को तैयार है। या जैसे हो गया गोल्ड है, गोल्ड को एकदम से जैसे आपको पैसा चाहिए बेच सकते हो आराम से, वो बहुत ही लिक्विड चीज़ है, ठीक है ना। जिनके पास क्या है, तरलता हम लोग कहते हैं ना, भी ज़्यादा है पैसा, कैश है, गोल्ड है। लेकिन अगर हम लोग कह दें कोई आपका घर है, ठीक है, तो घर कम लिक्विड होता है क्योंकि उसको एकदम से बेचना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये बैंक क्या करती है, कुछ ना कुछ अमाउंट जो है टोटल एसेट्स का उसको रखना ही पड़ता है कुछ लिक्विड एसेट्स की फॉर्म में, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, liquidity ratio. And when the central bank is to contract credit, वही सेम चीज़ है बच्चे सीआरआर वाली। अब सेंट्रल बैंक अपना जो credit है उसको कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता है, Liquidity Ratio बढ़ा देगा कि कैश की फॉर्म में उसके पास पैसा क्या रखा जाए, ज़्यादा से ज़्यादा रखा जाए, फिर आगे बच्चे की जो credit creation है वो कम ही होगी। लेकिन ऑन the contrary में अगर सेंट्रल बैंक को अपना credit एक्सपैंड करना है तो that will lower the liquidity ratio. पैसा अपने पास कम रखेंगे तो अपने आप ही credit creation क्या हो जाएगा, उस मनी से ज़्यादा हो जाएगा। तो ये कुछ मेजर्स थे जो quantitative थे। आगे बढ़ने से पहले आपको बता देती हूँ कि आप मेरा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको फ्री में पीडीएफ फाइल्स इनकी अवेलेबल हो जाएगी। वीडियो हेल्पफुल लग रही है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ये आपको लिंक्स दे रखे हैं, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इन, आ, ये जो लिंक्स हैं वो मिल जाएँगे, तो वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। आगे बात करते हैं qualitative या फिर Selective Policy Instruments की। अब ये हमने देखा था भी कुछ Selective पर्पसेस के लिए होता है, इसी वजह से इनको ये नाम दिया गया है। इसमें क्या-क्या तरीके होते हैं? पहला तरीका है change in the margin requirement of loans. कि आप लोग जो margin requirement रखा हो, मार्जिन समझते हो क्या होता है? मार्जिन एक अमाउंट होता है जो कि एक बोरोअर को अवेल करना पड़ता है कोई ना कोई लोन लेने के लिए, वो, वो कितना मार्जिन रख रहा है। अब सारा का सारा जो पैसा है ना लोन की फॉर्म में एक बोरोअर को नहीं मिलता, ठीक है ना, कुछ ना कुछ बैंक क्या है अपने पास एज अ मार्जिन रखती ही रखती है, उसको कहा जाता है बच्चे एक मार्जिन। जैसे हम लोग देखते हैं ना शीट्स में कि कुछ मार्जिन रखा होता है, कुछ इंडेक्सिंग के लिए स्पेस रखी होती है, कुछ आपके पॉइंट्स डालने के लिए रखे, तो बस वही चीज़ है यहाँ पे कि एक अमाउंट है जो कि पूरा का पूरा as a loan, full amount of loan कभी भी बोरोअर को नहीं दिया जाता, कुछ ना कुछ वो मार्जिन में कंट्रीब्यूशन अपनी करता ही करता है। अब क्या होता है जब सेंट्रल बैंक्स को लगता है कि ट्रेडर्स क्या है बहुत ज़्यादा स्टॉक पीलिंग कर रहे हैं सर्टेन कमोडिटीज़ की, स्टॉक पीलिंग समझते हो, होर्डिंग करके रखना, अपने पास जमाबंदी करके रखना, जिस वजह से प्राइसेस क्या हो जाते हैं बढ़ना शुरू हो जाते हैं ना, क्योंकि स्टॉक पीलिंग में क्या होता है कि वो आर्टिफिशियली ये दिखाने की कोशिश करते हैं भाई मार्केट में सप्लाई कम हो गई है, डिमांड तो लोग ज़्यादा करते ही करते हैं, तो प्राइसेस क्या होना शुरू हो जाते हैं, बढ़ना शुरू हो जाते हैं। Then it controls the availability of credit for these goods by changing the margin requirement. तो क्या होता है भी credit की अवेलेबिलिटी को कंट्रोल करने के लिए margin रिक्वायरमेंट्स में कुछ चेंजेस किए जाते हैं। That means, it means that margin between the value of goods pledges as security and the amount of loan is increased. जैसे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, चलो सपोज करो एक पर्सन है, वो कितने की गुड्स प्लेज करता है, हंड्रेड रुपीज की as a security with the bank. Bank के पास में उसने मतलब हंड्रेड रुपीज की अपनी कुछ सिक्योरिटी रखी है, लेकिन बैंक हमने कहा ना भी पूरा का पूरा लोन की फॉर्म में नहीं देगा। लोन कितना दिया बैंक ने, एट्टी। That means bank ने अपने पास में कितना पैसा रखा है, बीस रुपए ना, तो बीस रुपए that means twenty percent हो गया, ठीक है, क्योंकि उसने सिक्योरिटी रखी थी हंड्रेड की, बैंक ने उसको लोन दिया एट्टी का। अगर इसी margin requirement को हम लोग बढ़ा दें, ठीक है, इस margin requirement को अगर बढ़ाएँगे, then the borrower will have to pledge goods of the greater value in order to secure loan of the given amount. That means अगर उसको लोन अभी भी एट्टी रुपीज का ही चाहिए, ठीक है, अब margin requirement बढ़ गई, तो that means हम उसको सिक्योरिटी में भी वन ट्वेंटी की रखनी पड़े, वन फिफ्टी की रखनी पड़े, ठीक है ना। तो ये चीज होता है, इसमें margin requirement फिर कितना हो गया, फोर्टी रुपीज का हो गया। That means अगर उसने margin requirement को बढ़ाना है तो आपको या तो अपनी सिक्योरिटी को ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा, या फिर हम लोग ये कह सकते हैं उसको लोन कम दे दिया जाए, ठीक है ना। जैसे सपोज करो कि margin requirement हमने बढ़ा दिया चालीस percent, that mean bank will now sanction loan of sixty only. लगी ना समझ कि क्या है कि उसने चालीस, चालीस रुपए अपने पास रख लिए बैंक ने, सौ की उसने सिक्योरिटी रखी थी आपके पास में, लेकिन लोन में कितने दोगे उसको, बचे तो साठ रुपए ना, साठ रुपए दोगे लोन की फॉर्म में ऑब्वियसली, ठीक है। margin requirement को कम कर दिया जाता है अगर credit को बढ़ाना है। credit को बढ़ाना आप वही चीज़ है भी जितना आगे आगे लोन दोगे वो बैंक में आके जमा होता रहता है, credit credit ज़्यादा होता है। जितनी margin requirement ज़्यादा रखोगे उतना ही credit कंट्रोल, सॉरी जो credit है वो कॉन्ट्रैक्ट होगा, और अगर margin requirement कम रखोगे credit आपका एक्सपेंड हो जाएगा। सेकेंड थिंग है rationing ऑफ credit. Rationing का मतलब क्या होता है, जब जो बैंक्स होते हैं वो लोन की सप्लाई, कितना हम लोग लोन दें ना कंज्यूमर को, उसमें कुछ लिमिट्स लगा देते हैं, ठीक है, उसी को rationing कहा जाता है। तो सेंट्रल बैंक आपको पता है भी lender of the last resort है कमर्शियल बैंक्स का, ठीक है। Hence if it so chooses it can introduce rationing of credit in order to control the credit. अब चार तरीके के वेरिएंट्स होते हैं। पहला देखो, the central bank can decline loan to a specified category of the commercial bank. Rationing करने के लिए सेंट्रल बैंक क्या कर सकता है, पूरा का पूरा लोन को डिनाई कर सकता है, ठीक है ना, कि इन कमर्शियल बैंक्स को हम लोग लोन नहीं देंगे। हम कह रहे हैं ना कुछ ना सेक्टर्स वाइज बांटा होता है, ये नहीं कि सभी पे लागू करना है, सेंट्रल बैंक की मर्जी है, ये Selective प्रोसेस है। Second, Central bank can reduce the quantum of loans for the all the banks, कि कितने आप लोग लोन दे सकते हो। एक को जैसे हम लोग कहते हैं एक लिमिट लगा दी गई है कि इससे ज़्यादा अमाउंट में किसी को लोन नहीं देना। थर्ड है सेंट्रल बैंक फिक्स कर सकती है credit quota for the different different banks. अलग अलग बैंक के लिए अलग अलग कोटा फिक्स कर दिया कि ये बैंक 20 लाख का लोन दे सकता है, ये 10 का, दूसरा 5। तो इस तरीके से सेंट्रल बैंक क्या कर सकता है, credit को कंट्रोल कर सकता है अलग अलग कोटास फिक्स करके। फिर आगे है कि सेंट्रल बैंक डिटरमिन कर सकता है the limit of credit granted to industry and trade, कि कितना लिमिट, कितना credit आपने ग्रांट करना है इंडस्ट्री को ट्रेड पर्पसेस के लिए या फिर एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए भी। तो एक लिमिट तय की जा सकती है जो कि हम लोग rationing में करते हैं। सो इस तरीके से क्या होगा, जो क्रेडिट rationing में होगा, जो बैंक्स होंगे वो काफ़ी ज़्यादा क्या है, अब हम लोग कह सकते हैं भी क्वेश्चंस हो जाएंगे भी कितना लोन उनको एडवांस करना चाहिए। देखो अगर कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो बैंक्स पे तो वो तो कितना भी लोन ग्रांट कर सकते हैं, ये किन एरियाज में लोन को ग्रांट करना है, तो ये सारा कुछ स्पेसिफाई किया जाता है एक सेंट्रल बैंक के द्वारा कि कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती हैं। अकॉर्डिंगली जो फ्लो है वो credit का रिस्ट्रिक्ट किया जाता है in the desert deserved directions. तो अलग अलग डायरेक्शंस के लिए जो credit की रिस्ट्रिक्शंस है वो लगा दी जाती है और किन डायरेक्शंस में लोन देना चाहिए उसके लिए भी अलग से वो तरीका अपनाया जा सकता है। तो नेक्स्ट है आपका direct action. Direct action देखो बहुत सिंपल है। अब बैंक्स क्या करते हैं, कई बार जो कमर्शियल बैंक्स होते हैं ना वो आपके सेंट्रल बैंक्स के रूल को फॉलो नहीं करते। तो जो आरबीआई है जैसे इंडिया में, वो क्या कर सकता है कि उसकी जो कमर्शियल बैंक्स की नेशनलाइजेशन है, रजिस्ट्रेशन है, सब कुछ कैंसिल कर सकता है। मतलब उनकी पे, उन पे पूरा direct action लिया जाता है कि अगर कमर्शियल बैंक्स ने कुछ भी रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं माने आपके सेंट्रल बैंक्स के, तो direct action ले लिया जा सकता है। Sometimes the central bank may initiate direct action against the commercial bank defying its directives, कि अगर हमने उसके डायरेक्टिव्स को रिफ्यूज कर दिया है, सेंट्रल बैंक क्या है कई तरीके की रिस्ट्रिक्शंस लगा सकता है on the functioning of that defaulting banks including denial of the loans. तो इसमें वो Loans को भी डिनाई कर सकता है कमर्शियल बैंक, ठीक है ना, उन पे कुछ ना कुछ तरीके की रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा सकती हैं। तो दोनों ही quantitative एंड जो qualitative instruments हैं वो चाहे हम लोग ये नहीं कह सकते कि अकेला quantitative यूज़ करो, अकेला qualitative यूज़ करो, दोनों की क्या है अलग-अलग इंपॉर्टेंस है और दोनों एक दूसरे के बिल्कुल कॉम्प्लीमेंटरिटी है, मतलब सब्सटीट्यूट्स नहीं है, एक के बिना दूसरा जैसे साथ में ही चलते हैं ये दोनों के दोनों, तो दोनों साथ में चलेंगे, साइमल्टेनियसली चलेंगे। जिस तरीके से जो हमने ऑब्जेक्टिव्स पढ़े थे Monetary Policy के, उनको हम लोग अचीव कर सकते हैं इन दोनों इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। वीडियो हेल्पफुल लगी हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.